हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जो हम इटालियन सीरिया का मैच कवर करने वाले हैं वो खेला जाएगा Sassuolo वर्सेस एसी मिलान के बीच। मैच का वेन्यू होगा ससुओलो, किक ऑफ होगा रात में 10 PM पे। तो जो मिलान क्लब है ये इटालियन सीरिया का one of the best club है। पिछला सीजन भी सीरिया का टाइटल एसी मिलान नहीं जीता था। इनका मैच है ससुओलो से, जो कि एक मिड टेबल का क्लब में काउंट होता है इटालियन सीरिया आ में। इन दोनों की बात की जाए तो क्वालिटी में एसी मिलान एक फार बेटर टीम है एज कंपेयर टू ससुओलो और इनका सीजन स्टार्ट भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहा है, जबकि ससुओलो का भी सीजन स्टार्ट डिसेंट सा रहा है। तो मेरे अकॉर्डिंग इस मैच में मिलान ही फेवरेट टीम होने वाली है। तो स्मॉल लीग में अभी के लिए हम एसी मिलान को ही बैक करके अपनी टीम बनाएंगे। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स होगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिलेगी। तो जो मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन कमेंट में, वहां से जुड़ के आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। 41 या 4200 के आसपास सब सारा चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम वापस स्टैंडिंग्स देखते हैं। तो अभी तक सीरिया में 3-3 मैचेस सभी टीम्स ने खेलने हैं। तो स्टार्टिंग 3 मैचेस में मिलान अभी नंबर सेकंड पोजीशन में है। 3 में अपने 2 मैच जीती है, एक उन्होंने ड्रॉ खेला है और 7 उनके पॉइंट है। जबकि ससुओलो अभी 12th position में 3 में 1 जीते हैं, 1 हारे और 1 ड्रॉ खेला और 4 उनके पॉइंट है। बाकी ये मैं लास्ट 2 मैचेस के आपको रिजल्ट दिखा रहा हूँ, जो पिछले 2 मैचेस मिलान ने खेले वो कैसा उन्होंने परफॉर्मेंस पुट इन किया है। लास्ट टू लास्ट मैच में उन्होंने अटलांटा के अगेंस्ट एक 1-1 का ड्रॉ खेला था, बेनाशर ने गोल मारा था, सलीम एकर का असिस्ट आया था। और जो लास्ट मैच यहाँ पे मिलान खेल के आ रही है वो 2-0 के मार्जिन से बोलोनिया के अगेंस्ट जीती है। राफेल लियाओ और ओलिवर जिरूड का गोल आया था, लियाओ ने असिस्ट भी किया था और चार्ल्स डी कैटेलार जो उनकी न्यू साइनिंग है उनका भी असिस्ट आया था। तो लास्ट 2 मैचेस में एक ड्रॉ है और एक विक्ट्री है एसी मिलान की। वहीं ससोलो के आप लास्ट 2 मैचेस देखेंगे, लास्ट टू लास्ट मैच में उन्होंने 1-0 से लेक्के को हराया, डोमिनिक बेराडी का गोल आया था। और जो पिछला मैच वो यहाँ पे खेल के आ रहे हैं उसमें उन्होंने एक 2-2 का ड्रॉ खेला स्पेजिया से, पिनामाउंटी और फ्रटेसी ने गोल मारा, टोइजान और क्रियाकोपोलस ने असिस्ट प्रोवाइड किया था। तो इनका भी लास्ट 2 मैचेस में एक ड्रॉ और एक विक्ट्री है। बाकी मैंने गोल स्कोरर्स लिख दिया रिसेंट मैचेस के, आप ये स्टेट देख लेना। बाकी मैंने बता दिया मिलान एक फार बेटर टीम है, तो स्मॉल लीग में हम उनको ही बैक करके अपनी टीम बनाने वाले हैं। तो अब हम आते हैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले फेवरेट्स मिलान की बात करते हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग ये फेवरेट्स है, अभी के लिए इनके ही हम मैक्सिमम प्लेयर भी पिक करेंगे, यानी कि मैं 7 प्लेयर मिलान के पिक करने वाला हूँ। तो मिलान के लिए रेबिक और ओरिगी इस मैच में बाहर है, दोनों नहीं खेलेंगे। और एक और चीज़ बता दूं, इस मैच में मिलान काफ़ी कुछ चेंजेस करने वाली है, क्योंकि लगातार मैचेस हो रहे हैं। अभी 2 दिन पहले उन्होंने मैच खेला, अब ये मिड वीक फिक्सचर खेल रहे हैं, फिर इनको वीकेंड में फिर से 2-3 दिन बाद मैच खेलना है। तो यहाँ पे कुछ 3-4 प्लेयर्स को रेस्ट मिलने वाला है और कुछ दूसरे प्लेयर्स को मौका मिलेगा जिनको अभी तक मौका नहीं मिला। और ऐसे ही आपको अभी मिड वीक में जो भी फिक्सचर हो रहे प्रीमियर लीग में, यहाँ पे सब में ऐसे ही देखने को मिलेगा, बड़े बड़े प्लेयर मोस्टली टीम के रेस्ट कर सकते हैं मिड वीक फिक्सचर्स में।
तो वापस हम प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं। पहले मिलान की बात करते हैं, तो मेरे अकॉर्डिंग ये फेवरेट्स हैं। इनकी प्रोबेबल 11 देखते हैं। माइक मैनियन इनके गोलकीपर होने वाले हैं, चार इनके डिफेंडर होंगे फ्लोरेंजी, कियार, टमोरी और थियो हर्नांडिस। तो फिलहाल के लिए अगर किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा, मैं यहाँ पे करूंगा एसी मिलान को। अब एक चीज़ और, यहाँ पे डिफेंस में आप देखिए ना, फ्लोरेंजी इनके बैकअप फुल बैक है, मेन चॉइस फुल बैक इनके कैप्टन कलाब्रिया है, लेकिन आज कलाब्रिया को रेस्ट मिल सकता है। दूसरा यहाँ पे कलुलू खेलते हैं, लेकिन कलुलू को भी रेस्ट मिल सकता है, इस वजह से यहाँ पे खेलेंगे कियार और फ्लोरेंजी इनके सेंटर बैक और फुल बैक पोजीशन में। बाकी मे बी थियो हर्नांडिस को रेस्ट नहीं मिलेगा और तोमोरी को रेस्ट नहीं मिलेगा। तो अगर किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा, मैं यहाँ पे अभी भी मिलान को ही करूंगा, बहुत अच्छा क्लीन शीट का चांस है। तो सेफ जाना है आप, ये चारों के चारों इनके डिफेंडर पिक करके चले जाना। अगर आपको एक एक्स्ट्रा अटैकर ले आना है उस केस में मे बी आप सिमोन कियार को ड्रॉप कर सकते हैं, क्योंकि मैं बहुत जगह पढ़ रहा था कि कियार अगर खेलते भी है ना, मोस्ट लाइकली ये 60-70 मिनट में सब्स्टिट्यूट हो जाएंगे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मैच फिट भी नहीं है। ऑल्दो सीनियर प्लेयर है, बस हम यही प्रे करेंगे कि 60 मिनट खेले, क्लीन शीट के साथ सब्स्टिट्यूट हो जाए, हमारा काम बन जाएगा। प्लस 20 पॉइंट क्लीन शीट के दे देंगे, थोड़े बहुत पासेस और डिफेंसिव के पॉइंट दे देंगे। तो मैं अभी के लिए मैं केआर के साथ भी जा रहा हूँ। बाकी फ्लोरेंजी बहुत अटैकिंग फुल बैक है, पहले पीएसजी में भी खेल चुके हैं, अब यहाँ पे सेकंड चॉइस बन गए, लेकिन अटैकिंग वाइज अच्छे हैं। थियो हर्नांडिस इनके one of the best player है, इनफैक्ट ये पेनल्टीज भी लेते हैं, ओलिवर जीरू के साथ शेयर करेंगे। अभी एक मैच में जीरू नहीं थे तो इन्होंने पेनल्टी ली थी। स्मॉल लीग में भी कैप्टन वाइस कैप्टनसी के टॉप ऑप्शन होंगे, बहुत अटैकिंग फुल बैक है। और टोमोरी भी हेडर में सॉलिड है, डिफेंसिव पासेस वाइज सॉलिड है। अभी के लिए मैं चारों पिक कर रहा हूँ, आपको किसी एक को ड्रॉप करके एक एक्स्ट्रा अटैकर ले आना है, मे बी आप सिमोन केआर को ड्रॉप कर सकते हैं। पोबेगा लास्ट सीजन ये टोरिनो में लोन में गया था, डिसेंट प्लेयर है, बट अभी मैं इग्नोर कर रहा हूँ, इनसे ज़्यादा अच्छे ऑप्शन मिल रहे हैं, इनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना। बिनाशर एक बहुत सेफ प्लेयर है जो विदाउट गोल असिस्ट आपको मैक्सिमम मैचेस में 20 से 30 के बीच में पॉइंट दे देगा, और अभी लास्ट टू लास्ट मैच में तो इसने एक रैंडम गोल भी मारा। तो मिडफील्ड में एक बहुत ज़्यादा सेफ ऑप्शन रहेगा, अगर आपको सेफ्टी वाइज जाना है तो आप बिनासर पिक कर लेना, सिलेक्शन भी आई है। फिलहाल मैंने अभी के लिए पिक नहीं किया, मैं हल्का सा मिडफील्ड में रिस्क ले रहा हूँ। मैं पॉइंट ले रहा हूँ यहाँ पे ब्राहिम डियाज पे, जो पिछला सीजन तो अप टू the mark नहीं किया था, रियल मैड्रिड का यूथ प्रोडक्ट है, लेकिन इस सीजन की शुरुआत में ना बहुत अच्छा खेला है ब्राहिम डियाज। मैंने एक मैच देखा भी था, उसमें ब्राहिम डियाज ने, अभी मैंने स्टेट लिखा नहीं है क्योंकि वो सबसे पहला ही मैच था, एक गोल और एक असिस्ट प्रोवाइड किया था, और उसमें ओवरऑल इसका मूवमेंट वगैरह काफ़ी अच्छी लगी थी, स्किल्स वगैरह भी काफ़ी शो कर रहा था। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे पॉइंट ले रहा हूँ ब्राहिम डियाज पे, लेकिन एक चीज़ इसके साथ हमेशा रहती है, बहुत इनकंसिस्टेंट प्लेयर है, तो आपको सेफ जाना है, मे बी आप बेनासर को ही ट्राई करना, बट फिलहाल के लिए मैं पॉइंट ले रहा हूँ ब्राहिम डियाज पे। ब्राहिम डियाज के प्लेस में एक और प्लेयर है चार्ल्स डी कैटलन नाम का। लास्ट मैच आपको याद होगा किसी ने उनको पिक नहीं किया था, हमने पिक किया था, उनने अपने डेब्यू में असिस्ट दिया और क्लीन स्वीप करवा दिया था हमारा। बहुत वर्ल्ड क्लास प्लेयर है, न्यू साइनिंग है यहाँ पे। अगर ब्राहिम डियाज के प्लेस में चार्ल्स डी कैटलार खेलता है तो मैं चार्ल्स डी कैटलार को ही पिक करूंगा। अगर ब्राहिम डियाज खेलता है मे बी ये ड्रॉप हो सकता है। आप इनके प्लेस में चाहे तो बेनासर के साथ जा सकते हैं या आप दोनों पिक कर सकते हैं अगर आप डिफेंसिव केआर पिक नहीं कर रहे। फिलहाल के लिए मैं ब्राहिम डियाज को ही पिक करके चल रहा हूँ। बाकी ओलिवर जीरो, राफेल लियाओ इनके दो बेस्ट अटैकिंग प्लेयर है, इन दोनों को मैं श्योरली पिक करने वाला हूँ। पिछले मैच में इन दोनों का ही गोल आया था, इनफैक्ट लियाओ ने एक असिस्ट भी प्रोवाइड किया था गोल के साथ। तो ये दोनों और साथ में हो गए थियो हर्नांडिस, ये तीन कैप्टन वाइस कैप्टनसी के भी बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। और इन दोनों का गेम प्ले आपस में जब ये खेलते हैं ना, ऐसा लगता है जैसे सिमिलर टू आप कह लीजिए बेंजेमा और विनीसियस साथ में खेलते हैं, वैसे ही कुछ जीरो और यहाँ पे राफेल लियाओ भी साथ में खेलते हुए लगते हैं हमें। बाकी सैली मेकर एक बहुत इनकंसिस्टेंट प्लेयर है, ओवरऑल इसके पास स्किल्स वगैरह अच्छी है, अभी एक असिस्ट एक मैच में किया था, बट मेरे को बहुत ज़्यादा ट्रस्ट नहीं है, तो अभी के लिए मैं सैली मेकर को भी स्मॉल लीग में रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, मैं इनको जीएल में ही ट्राई करूँगा। बट आप चाहे तो ये ब्राहिम डियाज या बेनाशर वाले प्लेस में सैली मेकर को भी पिक कर सकते हैं, लेकिन मैंने पिक नहीं किया है। तो ये एसी मिलान की प्रोबेबल 11 थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। अभी के लिए मैं चारों डिफेंडर पिक कर रहा हूँ, मैं जीरो, राफेल लियाओ और ब्राहिम डियाज पे पढ़ ले रहा हूँ। डियाज वाले प्लेस में आपका कॉल है, आपको सेफ बेनासर पिक करना है या आपको डियाज बेनासर दोनों पिक करना है, तो इस केस में आप सिमोन केआर को ड्रॉप कर सकते हैं। बाकी पेनाल्टी मैंने बता दिया, थियो हर्नांडिस और ओलिवर जीरो में कोई भी पेनाल्टी ले सकता है। और ये मैंने अभी तक के इनके सीएन के स्टेट लिखे हैं, आप ये स्टेट देख लीजिए। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिला देता हूँ, इस मैच की फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स के लिए आपको ज्वाइन कर लेना है टेलीग्राम चैनल से, उसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन कमेंट में, वहां से जुड़ के आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं अपोनेंट Sassuolo की। तो कॉन्सिगली इनके गोलकीपर इंपॉर्टेंट होंगे, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग मिलान ज़्यादा अटैक करेगी तो ये हमें अच्छे खासे सेव्स करके दे सकते हैं। गोलकीपर मैं Sassuolo का कंसिगली पिक करके चल रहा हूँ। चार इनके डिफेंडर है टोइजान, अर्लिक, फरारी और रोजोरियो। ओवरऑल मुझे इनके डिफेंस में बहुत ज़्यादा क्वालिटी नजर नहीं आई है, मैं मैक्सिमम डिफेंडर मिलान के पिक कर रहा हूँ। स्टिल आप एक को पिक कर सकते हैं, उस केस में मेरी चॉइस रहेंगे टोइजान जो ठीक ठाक है अटैकिंग डिफेंसिव वाइज। बाकी फरारी भी हेडर में सॉलिड है, डिफेंसिव वाइज एवरेज से हैं, बट फिलहाल के लिए मैं एक भी इनका डिफेंडर पिक नहीं कर रहा हूँ। अब मैं मिडफील्ड से फ्रतेसी को पिक करूंगा जो इनका one of the best midfielder है। ये बंदा इटालियन नेशनल टीम में भी ब्रेक इन कर गया है, अटैकिंग वाइज भी अच्छा है, गोल असिस्ट कर सकता है और डिफेंसिव वाइज भी डिसेंट है, तो मैं अभी के लिए फ्रेटेसी के साथ जा रहा हूँ। फॉरवर्ड में मैं डोमिनिक बेराडी को श्योरली पिक करूंगा। लास्ट कई सीजन से Sassuolo का टेलिस्मैन है, हर सीजन ये 10, 12, 15 गोल मारता ही मारता है और साथ में corner kick, free kick, penalty हर चीज में दिखाई देगा, तो मैं बेराडी को श्योरली पिक करने वाला हूँ। एक इनने इस सीजन क्या हुआ ना, Sassuolo में कुछ 2-3 अच्छे प्लेयर्स इनके गए, जैसे स्कामाका वेस्ट हैम चले गए, एक रेस्पेडोरी नाम का प्लेयर था और नेपोली चले गया। तो यहाँ पे पीनामोंटी आया जो इंटर मिलान का यूथ प्रोडक्ट है। लास्ट सीजन ये किसी एम्पोली नाम के दूसरे क्लब में खेला था सीरिया में, वहाँ बहुत गोल मारते हैं और यहाँ भी 3 मैचेस में ऑलरेडी एक गोल मार चुका है। स्ट्राइकर अच्छा है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, फॉरवर्ड में ऑलरेडी हमारे पास जीरो और राफेल लिया हुआ है और मेरा थर्ड प्लेयर है बेराडी जो Sassuolo का बेस्ट प्लेयर है, तो पिनामोंटी के लिए हमारे पास स्पॉट ही नहीं बचा, इस वजह से मैं इनको अभी के लिए स्मॉल लीग में ड्रॉप कर रहा हूँ। आप बट श्योरली इनको ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना। अब मेरे पास जो एक स्पॉट बचता है ना, क्योंकि हमें 4 ही प्लेयर पिक करने हैं, 3 हम ऑलरेडी पिक कर चुके हैं, गोलकीपर हो गया, फ्रेटेसी हो गया, बराडी हो गया। जो एक स्पॉट है उसमें हमारे पास 3 ऑप्शन है, लोपेज है, हेनरिक है और क्रियाकोपोलस है। फिलहाल लोपेज डिफेंसिव माइंडेड प्लेयर है, डिसेंट आपको 20-25 save point without goal assist दे सकते हैं, लेकिन मैंने अभी के लिए इग्नोर किया है। मैं अभी या तो हेनरिक के साथ जाऊंगा या मैं जाऊंगा क्रियाकोपोलस के साथ। फिलहाल मैंने डिसीजन लिया कि मैं क्रियाकोपोलस के साथ जाऊँ, because ये वैसे तो ओरिजिनली एक फुल बैक था, लेकिन जब से रेस्पाडोरी क्लब छोड़ के गया है तो ये एज अ लेफ्ट विंगर बन गया है। अटैकिंग वाइज डिसेंट है, डिफेंसिव वाइज बहुत अच्छा है और साथ में क्या है असिस्ट पोटेंशियल भी अच्छा खासा है। पिछले सीजन 5 असिस्ट इसने प्रोवाइड किए थे और ये लास्ट 2 मैचेस में कॉर्नर किक भी ले रहा है लेफ्ट वाली। इस वजह से मैं क्रियाकोपोलस को प्रीफर कर रहा हूँ। क्रॉसेस वगैरह भी बहुत देता है, थोड़ा बहुत डिफेंसिव वर्क भी करेगा। बट यहाँ पे आप हेनरिक के साथ भी जा सकते हैं, ऑल्दो आपको हेनरिक के नंबर्स अच्छे नहीं लगेंगे गोल असिस्ट के, लेकिन आप गेम प्ले देखेंगे ना, बहुत कई बार ये अटैकिंग पोजीशंस में आता है, ऐसा लगता है गोल असिस्ट कर देगा, थोड़ा बहुत डिफेंसिव वर्क भी कर सकता है। यहाँ पे आप अपना कॉल लेना इन दोनों में, लेकिन फिलहाल के लिए मेरा थर्ड प्लेयर क्रियाकोपोलस रहने वाला है। तो ये Sassuolo की प्रोबेबल 11 थी। यहाँ से भी मैंने आपको लगभग सभी चीज़ें डिटेल में बता दी। बाकी पेनाल्टी टेकर इनके बेराडी होंगे और ये मैंने अभी तक के इनके सीजन के स्टेट लिखे हैं, आप ये स्टेट देख लीजिए। फिलहाल जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक 3-1 या एक 2-0 मिलान विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ। मिलान ही यहाँ पे फेवरेट होगी। हाँ, ग्रैंड लीग में कुछ कॉम्बिनेशन चाहे तो Sassuolo फेवर के लिए आ सकते हैं, वो अपने घर में खेल लिए, मे बी एक अपसेट प्रोड्यूस कर दे, लेकिन अभी के लिए फेवरेट तो मिलान ही होने वाली है। तो ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने Sassuolo के लिए, मैंने अभी के लिए चारों डिफेंडर मिलान के लिए लिए। बाकी मैंने मिडफील्ड में ब्राहिम डियाज पे पढ़ लिया, मैंने जीरो और राफेल लियाओ लिया है। अगर चार्ल्स डी कैटेलर खेलते हैं, मैं सिंपली डियाज हटा के चार्ल्स डी कैटेलर ले लूंगा। अगर ये 11 रहती है, आप ब्राहिम डियाज को हटा के सेफ जाना है, आप बेनाशर के साथ जा सकते हैं, या आपको और ज़्यादा पॉइंट लेना है आप साली मेकर को पिक कर सकते हैं। बाकी अगर आपको तीन ही डिफेंडर पिक करने हैं, आप केआर हटा के डियाज और बेनाशर दोनों को भी पिक कर सकते हैं, ये भी आप अपने अकॉर्डिंग कर लेना। यहाँ मैंने फ्रेटेसी लिया, मैंने डोमिनिको बेरार्डी लिया और मैंने क्रियाकोपोलस लिया। क्रियाकोपोलस वाले प्लेस में आप हेनरिक पिक कर सकते हैं। फिलहाल कैप्टन वाइस कैप्टन जी के लिए आप मिलान को ही बैक करेंगे तो ओलिवर जीरो हो गए, राफेल लियाओ हो गए और थियो हर्नांडिस हो गए। I think in तीन में ही आपका best captain vice captaincy option छुपा है। तो फिलहाल मैं अभी के लिए सिर्फ फाइनल टीम ही दे रहा हूँ, कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं दे रहा हूँ। जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी और साथ में कैप्टन वाइस कैप्टन होगा आपको मिलेगा हमारे टेलीग्राम चैनल में। तो जो मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन कमेंट में, वहां से जुड़ के आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।